नमस्कार, मैं हूं ऋषभ रंजन कुमार, आप देख रहे हैं जनप्रहरी मीडिया। शिक्षा विभाग के अपर सचिव k k pathak शिक्षकों को नए नए आदेश दे रहे हैं। इसको लेकर senior journalist Abhishek Kaushik sir से चलिए जानते हैं इनके बारे में। जनप्रहरी मीडिया में आपका स्वागत है। ये सब क्या है मामला?
देखिए ऋषभ जी, आपका प्रश्न जो है हम एक बार फिर से हम दर्शकों तक कर दें कि आप यही जानना चाहते हैं कि शिक्षा विभाग के जो अपर सचिव है k k pathak, बड़ा ईमानदार अफसर के रूप में उनकी गिनती हो रही है और वह शिक्षकों को नए नए फरमान सुना रहे हैं। आप यही जानना चाहते हैं ना?
जी।
हैं? कुल यही बात है ना कि क्या मामला है?
जी।
तो आपको हम ये बता दें कि देखिए ये अच्छी बात है, शिक्षकों को फरमान सुना रहे हैं और शिक्षकों को समय से आने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, शिक्षकों को कक्षा लेने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, यह अच्छी बात है। शिक्षा विभाग में जो है एक, एक जो महकमा है शिक्षकों का, उसमें एक हलचल मचा है, यह एक सकारात्मक पहल है। लेकिन k k pathak को यह समझना चाहिए कि जब विद्यालय में शिक्षक नहीं है, जब विद्यालय में छात्र के अनुपात में शिक्षक नहीं है, विद्यालय में जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, विद्यालय में पंखा नहीं है, विद्यालय में यूरिनरी सिस्टम नहीं है, विद्यालय में बेंच नहीं है, तो आप विद्यालय के शिक्षकों को यह फरमान दे देते हैं कि जीन्स और टी शर्ट पहनकर नहीं आइए, कोई ऐसे भड़काऊ और चमकीले भूष आभूषण में या चमकीले जो है से कि वस्त्र पहनकर नहीं आइए। और इससे अगर लगता है मुख्यमंत्री को और शिक्षा विभाग को और अपर सचिव को कि शिक्षा में बहुत ज़्यादा सुधार हो जाएगा, तो यह वही बात है कि देखने में खूब और अंदर में खोखला। अरे ये आईएएस यदि ईमानदार है, हम एक मिनट के लिए, एक सेकंड के लिए, एक क्षण के लिए भी हम इस आईएएस पर शंका संदेह नहीं करते हैं। लेकिन ये आईएएस को समझना चाहिए कि जिस विद्यालय में विगत दसों वर्षों से, कई दशकों से शिक्षकों का अभाव है, विषयवार शिक्षक नहीं है, प्लस टू के विद्यालयों में सभी विद्यालय के शिक्षक नहीं है, भाग भरोसे, भगवान भरोसे, प्राइवेट ट्यूशन के आधार पर बच्चे पढ़कर जो है से कि आगे बढ़ रहे हैं और उनका रिजल्ट आता है, परिणाम आता है। क्या ये अपर सचिव को पता नहीं है? यह अपर सचिव कहता है कि जींस पहन के नहीं आए शिक्षक। अरे शिक्षक बिहार के सब संस्कारवान हैं। शिक्षकों के संस्कार पर प्रश्न चिन्ह लगाना यह कुंसित और कुंठित बिहार सरकार की मानसिकता को दर्शाता है। यह मतलब नहीं रखता है कि शिक्षक क्या पहन कर आते हैं। शिक्षक कोई नंगा तो नहीं जाते हैं। हमारे बिहार की परंपरा है, हम ऐसे शिक्षकों से पढ़े हैं जिस जो शिक्षक धोती कुर्ता पहन कर आते थे। क्या धोती कुर्ता पहन कर आने वाले शिक्षकों की मर्यादा नहीं है? वे अच्छे तरह से अध्यापन के कार्यशैली नहीं है उनके पास? क्या वह अच्छे से नहीं पढ़ाते हैं?
इस बात को कभी स्वीकार नहीं किया जाएगा। यदि अपर सचिव को लगता है कि शिक्षा विभाग और शिक्षा को हम बढ़िया अच्छी तरह से सुधार दें, ये अच्छी बात है, अच्छी पहल है, लेकिन सबसे पहले ज़रूरत है कि शिक्षकों की संख्या बढ़े। बहुत सारे ऐसे विद्यालय हैं जहां 200-400 बच्चे हैं और विभिन्न कक्षा के बच्चे हैं और वहां मात्र दो शिक्षक हैं। कैसे बच्चे बच्चों को पढ़ाएंगे वो शिक्षक? यह सोचने का विषय है। तो सबसे पहले शिक्षकों की बहाली अति शीघ्र हो, लेकिन किसी तरह की कोई मानसिकता, कोई ऐसा चीज स्पष्ट दिख नहीं रहा है इनकी गतिविधियों में जिससे लगे कि बहुत ज़्यादा शिक्षकों के प्रति, छात्रों के प्रति, विद्यालयों के प्रति और ख़ास करके बिहार के शिक्षा पद्धतियों के प्रति इनका कोई संवेदनशीलता है। ये संवेदनशील हैं। ये सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टंट है। नीतीश कुमार ऐसे अफसरों को लाते हैं। हमको लगता है कि यदि आप वाकई में शिक्षा विभाग को मजबूत करना चाहते हैं, वाकई में बिहार के शिक्षा की व्यवस्था को आप ठीक करना चाहते हैं, तो सबसे पहले शिक्षकों की संख्या को ठीक करिए। सब इतना हड़कंप मचाने की क्या बात है? ये डिजिटल वर्ल्ड है, आप बायोमेट्रिक सिस्टम क्यों नहीं लाते हैं स्कूल में? आपके स्कूल में सीसीटीवी कैमरा क्यों नहीं है? आप यूरिनरी सिस्टम क्यों नहीं ठीक करते हैं? तो आप ऐसा कुछ करना नहीं चाहते हैं, आप सिर्फ एक माहौल बनाना चाहते हैं। आप बायोमेट्रिक सिस्टम बना दीजिए ना, सब लोग शिक्षक समय से जाएगा, क्या दिक्कत है? जो नहीं जाएगा उनको एब्सेंटी लगेगा। बायोमेट्रिक सिस्टम में डिजिटल जब अटेंडेंस बनेगा तो वहां तो कोई भेदभाव होगा नहीं। <coughs> आप विद्यालयों में सीसीटीवी कैमरा लगाइए, लेकिन आप नहीं लगाइएगा, क्योंकि जैसे ही सीसीटीवी कैमरा आप लगाइएगा आपके विद्यालयों का पोल खुल जाएगा, आपके विद्यालयों का इंफ्रास्ट्रक्चर का पोल खुल जाएगा, आपके विद्यालयों की क्या स्थिति है उसका पोल खुल जाएगा। इसलिए ऋषभ जी, ये सब ढकोसलाबाजी है। इन लोगों को शिक्षा से और शिक्षा विभाग से कोई लेना देना नहीं है। ये चार दिन की चांदनी है। अभी देखिए ना, शिक्षा विभाग के जो मंत्री थे चंद्रशेखर जी, प्रोफेसर साहब, विद्वान साहब और रामायण के प्रज्ञात विद्वान जो थे मंत्री हमारे, रामायण पर बहुत सदन में बोलते हैं, और बोले आज 21-22 दिन से शिक्षा विभाग के ऑफिस में नहीं जा रहे हैं, यही अफसर के वजह से। लेकिन ठीक है, ऐसे भी वो मंत्री साहब इतना विद्वान थे कि शिक्षा से वो कोई प्रश्न ही नहीं करते थे। तो लेकिन यह भी जो अफसर आए हैं, इस सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टैंड बना रहे हैं।
इनकी गतिविधियों से कुछ नहीं लग रहा है। शिक्षकों में हड़कंप हो गया, शिक्षक डरे, अरे भाई बेरोजगारी का दौर है, भगवान भरोसे उनकी नौकरी मिली है तो स्वाभाविक है लोग डर जाएंगे। लेकिन यह आदेश देना कि आप टी शर्ट नहीं पहन सकते हैं, आप पैंट नहीं पहन सकते, जींस नहीं पहन सकते हैं, तो क्या पहनेंगे भाई? हमारे बिहार की परंपरा रही है, हमारे देश की परंपरा रही है, गुरु परंपरा रहा है कि हमारे यहाँ की गुरु परंपरा में शिक्षक जो है, गुरु जो है, एक ही वस्त्र पहन के रहे हैं, पुतली पहन के हमारे गुरु परंपरा में जो है से कि जो गुरु रहे हैं और शिक्षा दिए हैं। मैं खुद, आप भी ऋषभ जी, ग्रामीण परिवेश में से आप आते हैं, हम लोग ऐसे शिक्षकों से पढ़े हैं जो धोती कुर्ता पहन के पढ़ाते थे विद्यालयों में और बहुत विद्वान थे। ये k k pathak को भी पढ़ाए होंगे ऐसे शिक्षक धोती कुर्ता वाले। ये बिल्कुल मानसिक रूप से दिवालियापन की बात है। मैं इसको कहीं से भी स्वीकार करने के लिए, और जनता भी स्वीकार नहीं कर रही है, यह स्वीकार करने वाली बात नहीं है। आप शिक्षकों को यह सरकार हमेशा अपमानित करती रही है, सिर्फ शिक्षकों को परेशान करती रही है, शिक्षकों पर लाठी चलाई है, शिक्षकों की बात नहीं मानती है, दस बीस हजार रुपया देती है चार महीने पर, पाँच महीने के वेतन पर, और चाहती है कि यह दारू पीने वाले को पकड़े, यह पखाना खुला में पैखाना करने वाले को पकड़े, ये गाय भैंस के जो है से कि संख्या गिने, आदमियों की जनसंख्या गिने। अरे यह नॉन टीचिंग वर्क के लिए कर्मचारी नियुक्त किया है, शिक्षक नियुक्त किया है। तो सबसे पहले इनको अपने व्यूज को क्लियर करना होगा कि यह चाहते क्या है शिक्षकों से। आप शिक्षक पहले विद्यार्थी के अनुपात में बहाल करें और तब इंफ्रास्ट्रक्चर लाओ। अगर आप चाहते हो ना कि एकदम हाईटेक, एकदम दिल्ली वाला पैटर्न के, केजरीवाल पैटर्न का स्कूल बने, तो सबसे पहले इस शिक्षक, इस विद्यालय का जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको ठीक करो, शिक्षक को भी ठीक करो, प्रश्न नहीं होगा। लेकिन आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, आपके पास बेंच नहीं है, आपके पास जो है सो कि पंखा नहीं है स्कूलों में, बोर्ड नहीं है, डिजिटल बोर्ड नहीं है, कैमरा नहीं है, मैं बायोमेट्रिक सिस्टम नहीं है, और आप चाह रहे हैं कि शिक्षक एकदम, अरे ऐसे नहीं होगा यार, ये दो चार दिन का पॉलिटिकल स्टैंड है। तो यही सब बात है ऋषभ जी, इनको पहले सब ठीक करना है और जनता सब समझ रही है।